हेलो डियर एस्पिरेंट्स, कैसे हैं आप लोग? मैं पूर्णतः इस आशा के साथ आपके सम्मुख आया हूं, या मुझे विश्वास है, पूर्णतः विश्वास है कि आप अपने घरों पर पूर्ण सुरक्षित रहकर जो संशोधित डेट हमारे पास आईएएस प्रीलिम्स के लिए संघ लोक सेवा आयोग अर्थात यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने प्रस्तुत किया है, अर्थात 4 अक्टूबर के लिए आप पूर्णतः तैयार हो रहे हैं और होना भी चाहिए। मायूसी, निराशा हमारे जीवन के लक्षण नहीं हैं। जैसा कि जो स्टूडेंट्स जिस भी माध्यम से हमें सुन रहे हैं, कई बच्चों का मेरे पास फोन आया कि सर समस्याएं हैं, समस्याएं आज भी हैं और समस्याएं कल भी रहेंगी, लेकिन वे जो जिन्हें आप समस्या समझते हैं वो समस्या नहीं है, वो जीवन की चुनौतियां हैं, चैलेंजेस हैं। और एक सजग ह्यूमन बीइंग होने के नाते, सजग मानव होने के नाते उन चुनौतियों को हमें स्वीकार करना है और जो हमारे लक्ष्य हैं उन्हें पूर्णतः प्राप्त करना है। विगत दिनों जब बात हो रही थी इस पैंडेमिक के दौर में, जो आप लोगों ने शेयर भी किया था, कुछ बच्चे पर्सनली मिले भी थे, लेकिन अधिकतर बच्चों से मेरी बात हुई थी, उन्होंने बोला कि मेरी प्रिपरेशन नहीं है, क्या करें, उचित सामग्री उनको नहीं प्राप्त हो रही है, जो टारगेट था वो धूमिल हो रहा है। लेकिन यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने 5 जून को निर्णय ले लिया कि आपके लिए और अधिक समय दिया जाएगा, तो वो समय निर्धारित कर दिया गया कि अब आपकी जो प्रीलिम एग्जाम है, कहने का मतलब जो प्रारंभिक परीक्षा है वो 4 अक्टूबर को आयोजित की जाएगी। अब समस्या ये आई कि बहुत से बच्चे जो रिमोट रीजन में हैं या जो मुख्य सेंटर है उनका, उससे काफ़ी दूर है, या कई जगह ऐसा अक्सर हमारे यहाँ होता है कि सारे <clears throat> अधिकतर बच्चे अपनी प्रिपरेशन हेतु कोचिंग संस्थानों को ज्वाइन करते हैं और फिर आज वो घर चले गए, तो वो सोचते हैं कि जहां उनके संस्थान थे, जैसे जो मेट्रोज हैं, चाहे दिल्ली हो, जयपुर हो, लखनऊ हो, इलाहाबाद हो, चेन्नई हो, नागपुर हो, जो भी हो, तो वहाँ इस सेंटर की को क्या करते हैं, ऑप्ट कर लेते हैं कि हम वहीं पर रहेंगे और वहीं जाकर अपनी परीक्षा में क्या करेंगे, बैठ लेंगे। लेकिन कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक के बाद परिस्थितियाँ ऐसी आई कि हमें अपने घरों घरों अपने घरों में रहना पड़ा, मजबूरी थी। अब समस्याएं कई बच्चों की मेरे पास भी फ़ोन कॉल आए कि क्या करें, कोई कोटा में है तो जयपुर कैसे आएगा, या कोटा वाला जयपुर में सेंटर ऑप्ट कर लिया था, या कई बच्चे जो हैं <clears throat> Bihar से थे जयपुर में, या कई बच्चे, कहने का मतलब कि सेंटर जो उन्होंने ऑप्ट किया था आप लोगों ने, उससे काफ़ी दूर है, तो क्या किया जाए, तो इसके लिए कुछ विशेष होगा। तो मैंने कई बच्चों से बात भी की थी कि कमीशन के पास ये सूचनाएं जा रही हैं और कमीशन जल्दी ही इस पर कुछ ना कुछ निर्णय लेगा। तो जैसा कि आप देख रहे हो कि निर्णय ले लिया गया और यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने ये आपको छूट दे रखी है कि आप अपने आसपास या जहां आप रह रहे हो, यदि मान लो एक मेट्रो से दूसरे मेट्रो में जहां सेंटर है, वहां आप अपने परीक्षा केंद्र के लिए उस स्थान का चुनाव कर सकते हैं, अर्थात सेंटर आप बदल सकते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं, ये जो मेरे पास, आपके पास भी आज ये न्यूज़ पहुंच चुकी होगी, आशा करता हूं, नहीं तो मैं कोशिश कर रहा हूं कि जिन बच्चों के पास नहीं पहुंची है, कई प्रकार की समस्याएं हैं, तो हम अपने माध्यम से इसको शेयर कर रहे हैं आपके साथ। ये द हिंदू पेपर की न्यूज़ है और इधर है हिंदुस्तान की। तो जैसे देखा गया कि यहाँ पर दिया गया कि Union Public Service Commission has decided to allow aspirant to change their choice of centre for civil service preliminary examination to be held on October 4। अर्थात जो बच्चे सिविल सेवा प्रारंभिक परीक्षा में बैठ रहे हैं, अपनी सुविधा के अनुसार अपने सेंटर का को बदल सकते हैं, उनका चुनाव कर सकते हैं। तो इसमें हुआ क्या, जैसे जो बच्चे हमें सुन रहे हैं कि जिन लोगों ने मुझे फ़ोन किया कि हम तो यहाँ बैठे हैं, कैसे करेंगे, समस्याएं हैं, तो उस तरह से हजारों लाखों बच्चों ने कमीशन से एक अनुरोध किया और उस पर कमीशन ने उसका संज्ञान लेते हुए सब कुछ कर दिया। तो जहाँ यहाँ लिखा है, आप ध्यान दें, यहाँ पर आप देख रहे हैं कि उम्मीदवार आयोग की वेबसाइट पर जाकर आवेदन कर सकते हैं। बड़ी संख्या में मिले अनुरोध के बाद ये फैसला लिया गया कि उनकी सुविधा के अनुसार ये परीक्षा केंद्र बदले जा सकते हैं। अब इसमें कमीशन ने क्या किया, कि आयोग की वेबसाइट पर जाकर आप सारा कुछ वहां पर दिया गया है, तो आयोग की वेबसाइट पर जाएं और वहां आप देखें कि वेबसाइट पर सेवेंथ जुलाई से थर्टीन जुलाई तक, यानी सात जुलाई से तेरह जुलाई तक और फिर बीस जुलाई से चौबीस जुलाई तक शाम छः बजे तक दो चरणों में जो इस बदलाव संबंधित आवेदन है उसको आप कर सकते हैं। तो इसको आपको चूकना नहीं है। कहने का मतलब कि इस तथ्य से आप वंचित न रहें। यहाँ दिया गया है candidate will operational two phases from July seven to July thirteen and July twenty to twenty four. It can be done on the website. तो आप सजग हो जाएं इन दोनों डेट्स में से जितनी जल्दी हो सके अपनी आवश्यकता के अनुसार, अपनी सुविधा के अनुसार वहां पर फॉर्म फिलअप करके अपने सेंटर को क्या करो, चुन लो। अब चलो ये तो बात हो गई कि यूपीएससी प्रारंभिक परीक्षा के परीक्षा केंद्र आप बदल सकते हैं। तो जिन बच्चों को प्रॉब्लम थी जिस, तो वो अब शांतिपूर्वक ये भी समस्या आपकी दूर हो गई। अब सवाल ये है कि आज दो जुलाई को शायद मैं आपसे बात कर रहा हूं, दो जुलाई को, और परीक्षा आपकी कब है? चार अक्टूबर को। तो अब जितनी भी आपके शंकाएं थी, सस्पिशंस थे, वो दूर हो रहे हैं। और पहले भी बताया कि ये चुनौतियां हैं, चुनौतियों को आपको स्वीकार करना होगा और ये कंपटीशन है, सबके लिए बराबर का मौका है। तो जो भी सामग्री आपके पास है प्रारंभिक परीक्षा से संबंधित, जो भी सामग्री आपके पास है, यानी पाठ्यक्रम से संबंधित जो भी मटेरियल्स आपके पास हैं, अब उसके ऊपर आप कंसंट्रेट हो जाएं। और आज से अगर आप बात करो तो लगभग हम मान लेते हैं जुलाई, अगस्त और सितंबर, अक्टूबर के तीन चार दिन हम छोड़ते हैं, तो लगभग 90 डेज आपके पास है। तो इस 90 दिनों का आपको उपयोग करना है, घर में सुरक्षित रहें। जो भी मैटर आपके पास है उन मैटर्स को, उस पाठ्य सामग्री को ही आपको बार-बार रिवाइज करना है। तो अब क्या आपके पास रणनीति होनी चाहिए, किस प्रकार से आप चार अक्टूबर को प्रारंभिक परीक्षा पास कर सकेंगे, उसकी क्या रणनीति होनी चाहिए। तो सबसे पहले मैं उस बिंदु पर चर्चा करूंगा जिस पर बच्चों ने मुझे संपर्क करके बाय फोन अपनी अपनी शिकायतें रखी। पहली शिकायत मनोवैज्ञानिक थी, साइकोलॉजिकल थी।
कि अंदर से आपको तरह-तरह की समस्याएं आ रही हैं तो उसको आप दूर करो। जैसे पहले ही मैंने बोला, हम ह्यूमन बीइंग हैं, हर समस्या का, हर समस्या का समाधान कर लेंगे, हर चुनौतियों का सामना करते हुए हर समस्या का समाधान कर लेंगे। अब आपके पास वो समय आ चुका है जहां पर मैं आपको सजेशन दे सकता हूं या मान दो, मान लो ये कि निर्देश दे सकता हूं, आपको निर्देशन कर सकता हूं, आदेश तो दे नहीं सकता। बेहतर हो कि आप आदेश ही मान लो, तो आपके फायदे के लिए 90 डेज आपके पास हैं और इस 90 दिनों में आप उतना परिश्रम करने की कोशिश करो कि शायद जिंदगी में इतना परिश्रम आपने कभी नहीं किया था, क्योंकि इस दिन का ही आपको इंतजार था। और वो शुरुआत होता है, उस दिन की शुरुआत कब होती है? 4 अक्टूबर को। तो इस 90 दिनों में आप क्या करोगे? तो 24 घंटे आपके पास हैं। चलो कोविड नाइन्टीन ने समस्याएं दी, लेकिन हमें लगता है कि समस्याओं के साथ साथ कुछ अपॉर्चुनिटी भी हैं। जैसे सामान्य दिनों में हम तैयारी करते हैं तो कई इनफॉर्मल एक्टिविटी होने लगती हैं, दोस्तों के साथ घूमना, आना जाना, एक ये व्यवहारिक पक्ष है, स्वाभाविक पक्ष है मानव जीवन का। लेकिन आज वो दूर है, दूर आप रहते हो घर से दूर, तो जो फूड आप लेते हो कभी-कभी अनहाइजीनिक फूड का शिकार आप हो जाते हो। आज तो घर में है, मम्मी पापा हैं, छोटे बड़े भाई बहन हैं, सब आपका ख्याल रखेंगे, तो उसका फायदा उठाओ। और मेरा ये मानना है कि इस 90 दिनों में 24 घंटे का जो एक दिन होता है, उसमें अब आप 14 घंटे की कम से कम अध्ययन का एक चक्र बना लो, 14 आवर्स का। अब इतना तो आपको करना होगा, कम से कम 14 घंटे। यदि आप डेली 14 घंटे पढ़ते हो तो 90 दिनों में कितना हो गया? और थोड़ा सा आपके लिए जरूरी है, एक तरह से कहा जाए, जैसे आप भोजन लेते हो तो एनर्जी ड्रिंक लेते हो, तरह तरह के हैं, चाहे बॉर्नवीटा हो, हॉर्लिक्स हो, बूस्ट करने के लिए, बूस्ट भी एक होता है। तो ये इस बहाने वहां पर मैं जा रहा हूं, ये तो एक संस्थागत फैसला है जो कि सबके लिए है, ये आप छोड़ेंगे नहीं, करेंगे। लेकिन इन 90 दिनों में आप क्या करोगे? तो मैंने ये बोला कि।
आपको 14 घंटे की एक स्टडी साइकिल रखनी होगी डेली, 24 घंटे में 14 घंटे। तो इसको ऐसे आप कर सकते हो। ये हमारे पास जो है, हमारे पास 24 आवर है, ध्यान रखें। इसमें से आपको अब इन 3 महीनों तक 14 घंटे डेट, हमारे कहने का मतलब कि ये आपकी डेली की जो अध्ययन करने का एक जो चक्र बनेगा 14 घंटे का। अब बनाना होगा, बहाना नहीं चलेगा, कोई एक्सक्यूज नहीं चलेगा। 14 घंटे। अब इस 14 घंटे को मैं दो भागों में बांट रहा हूं डेली के लिए, आप कर ले तो बेहतर है। इसमें से जो 12 आवर्स हैं और 2 आवर्स, 2 घंटे और इधर बच गए हमारे 12 घंटे। तो 12 घंटे वाला जो शेड्यूल है इसको आप फर्स्ट पेपर के लिए सिक्योर रखें। इस पर इसमें जो 12 घंटे आपकी जो स्टडी वर्क होगा, जो अध्ययन कार्यक्रम होगा, वो समान अध्ययन वाले पेपर के लिए जो प्रारंभिक परीक्षा के 7 भाग हैं। तो इसको आप किसके लिए करोगे? जीएस के लिए, जनरल स्टडी के लिए। इसमें आप क्या करेंगे? जनरल स्टडी की बात करेंगे जीएस के लिए। जीएस में कितने भाग हैं? 7 भाग हमारे पास हैं। ये एक फ्रेमवर्क आपको दिया जा रहा है, अगर इस तरह से आप वर्क कर लोगे तो देखना 4 अक्टूबर को जो एग्जाम हो रहा है उसमें निश्चित रूप से आप प्रारंभिक परीक्षा पास कर रहे हो। और ये जो होगा सी सेट के लिए। अब देखो, सबसे पहले मैं सी सेट पर चल रहा हूं। इसमें आपको पता है कि आपके पास कितने क्वेश्चन हैं? 80 क्वेश्चन। क्वेश्चन कितने हैं इसमें? 80 है। ये क्वालिफाइंग है, आपको पता है, लेकिन इग्नोर नहीं करना है। इसमें कम से कम 33% हमें लेना जरूरी है। तो 80 क्वेश्चन में मान लो 27 क्वेश्चन आपको कम से कम सही करने हैं। तो आपको बहुत ज़्यादा इसमें टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। जो बैक ईयर के पेपर्स आए उनको देखते हुए और जो पाठ्य सामग्री आपके पास है उसको आप एक बार मिलाएं और उसी आधार पर उनका डेली 2 घंटे आप अध्ययन करें। कितना? 2 घंटे।
अगर दो घंटे आप अध्ययन करते हैं तो कितने हो जाएंगे, 90 आवर्स आपके पास है, सॉरी 90 डेज हैं, 180। लेकिन इनमें से भी थोड़ा सा हम संशोधन करेंगे। इस तरह से आप अभी सामान्य अध्ययन वाले भाग में हम बात कर लेंगे। तो इस तरह से अगर डेली आप दो घंटा प्रैक्टिस करते हो, और प्रैक्टिस अगर आप मैथ और रीजनिंग वाले सेक्शन का खूब अच्छी तरह से कर लेते हैं, मैथमेटिक्स वाला जो अर्थमेटिक्स वगैरह वाला जिसको कहा न्यूमरेसी है, तो उसकी अगर आप प्रैक्टिस कर लेते हो, डेली दो घंटे आप करते हो 90 डेज तक, तो 180 आवर्स आपका उधर कंज्यूम हो रहा है। ईमानदारी से अगर आप प्रैक्टिस कर लोगे सारे सेक्शन का, मैथ वाले पार्ट्स का, रीजनिंग वाले पार्ट्स का, कॉम्प्रिहेंशन का, इसके बाद डिसीजन मेकिंग वाला जो सेक्शन है, तो आराम से आप 80 में से 35-40 क्वेश्चन आराम से कर सकते हो। लेकिन हमें ज़रूरत कितने की है, 27 की। माइनस मार्किंग है तो रिस्क नहीं लेना है। आपको लगे कि आप 30 प्लस हो रहे हो तो चाहो तो उसको स्टॉप करो, लेकिन आपको दो घंटे डेली, अब वो 24 घंटे में आपको डिसाइड करना है किस समय आप कंसंट्रेट हो गए इस पार्ट के लिए प्रैक्टिस कर सकते हो। क्लियर? तो सी सेट वाला मामला ऐसे आप कर लेंगे, डेली दो घंटे प्रैक्टिस करो तो 90 डेज आपके पास है, तो 180 आवर्स आ गए और इनकी प्रैक्टिस आप करते चले जाएंगे। मैटर देख लिया, कुछ अगर थ्योरेटिकल पार्ट है उसको देख लिया और समझकर आप क्या करो, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो। अब हम आते हैं यहाँ पर इस सेक्शन में, ये 12 घंटा, ये ज़्यादा चैलेंज है हमारे लिए, क्योंकि वो क्वालिफाइंग नेचर है, तो चलो उसमें हम क्या कर सकते हैं, 33% पा सकते हैं। लेकिन वो हमारे लिए क्या है, कंपलसरी है, ज़रूरी है। जब तक 33% हम मार्क्स ऑब्टेन नहीं करेंगे तब तक इस पेपर को क्या किया जाएगा, चेक नहीं किया जाएगा। अब यहाँ आप देखो हम आते हैं, हमारे पास 90 डेज हैं। 90 डेज में अब यहाँ मैं आपको बता रहा हूँ, इसमें से 15 डेज और निकालो आप, तो कितने बच गए, 75 डेज। इस 75 दिनों में आपको पूरे कोर्स को पढ़ना है, अध्ययन करना है, और प-, शेष जो 15 दिन लास्ट का बच जाएगा उसमें हम क्या करेंगे, इसका रिवीजन करेंगे। अब इसकी स-, जो अध्ययन चक्र है, कहने का तात्पर्य ये हुआ कि जो इसके अंतर्गत जो हमारा स्टडी सर्किल होगा या साइकिल होगा उसको कैसे हम करेंगे।
अब इसमें हम करेंगे क्या कि हमारे पास 14 घंटे में 12 घंटा जनरल स्टडी के लिए है, 14 घंटे में से 12 घंटा समान अध्ययन के लिए। अब यहाँ पर हमें क्या करना है कि जो हमारे पास 12 आवर्स हैं, यानी कहने का मतलब जो 12 घंटे हैं ये समान अध्ययन वाले सेक्शन के लिए है। तो समान अध्ययन में आप ध्यान रखें कि दो प्रकार के तथ्य हमें दिखाई देते हैं। पहलू एक होता है स्टैटिक जो होता है, जो परमानेंट टॉपिक है, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इंडियन इकोनॉमी का सैद्धांतिक जो पक्ष है वो, कॉन्स्टिट्यूशन, इन्वायरमेंटल इशूज और जनरल साइंस। तो स्टैटिक हो गया और दूसरा हो गया डायनेमिक गति, जिसको आप करंट अफेयर के नाम से जाते हो या करंट इशू। अब इसमें हम क्या करेंगे, इनको हम 12 घंटे को तीन भाग में हम बांटने जा रहे हैं। इसमें आप अपनी सुविधा के अनुसार चेंज कर सकते हैं। क्या क्या होगा, 9 आवर्स, 2 आवर्स एंड 1, 9 2 1। अब इस 9 में हम क्या करेंगे, 75 डेज हमने लिया, इन 9 2, तो इसमें हम जो हमारी परसिस्ट टॉपिक हैं कौन-कौन अपने अनुसार हम देख लेंगे। हिस्ट्री, जियोग्राफी, कॉन्स्टिट्यूशन वाला पार्ट, यानी संविधान और राज्य व्यवस्था। सिंबॉलिक लिख रहे हैं, पूरा सिलेबस नहीं, जो सिंबल आपको समझ में आ जाए। हिस्ट्री आ गई, भारतीय इतिहास, ज्योग्राफी, भूगोल के सारे पहलू जो सिलेबस में आपके पास हैं वहाँ आप देखें। कॉन्स्टिट्यूशन यानी संविधान से जो संबंधित है, राज्य व्यवस्था, शासन तंत्र सब आ जाएगा। फिर इंडियन इकोनॉमी, तो यहाँ हम लिख रहे हैं इकोनॉमी। इसके बाद environment and ecology, environmental and ecological issue, और लास्ट में हम लेंगे जनरल साइंस।
जनरल साइंस। तो ये जो पोर्शन हमारे पास हैं, हिस्ट्री हो गया, ज्योग्राफी हो गया, कॉन्स्टिट्यूशन हो गया, इकोनॉमी हो गया, इन्वायरमेंटल इकोलॉजिकल इशू और जनरल साइंस। 1 2 3 4 5 एंड 6, ये क्या है? 6 25 टॉपिक हैं। तो इनमें से आप खुद चुनाव करें कि हमारे पास 75 डेज में 6 टॉपिक हैं, कितने दिन हम पढ़ेंगे और किस तरह से करेंगे। तो 75 इंटू अगर 9 करते हैं हम तो कितने आवर्स आ जाते हैं? लगभग 675 घंटे हो जाएंगे। 675 घंटे हमारे पास आ गए। तो 675 घंटे में इसको आपको क्या करना है? पढ़ना है। इस तरह से अगर देखा जाए 6 इशू में 675 घंटे हैं तो लगभग एक पर 112 घंटे आप देख सकते हैं। कितने इशू हो गए इस पर हम भी बाद में चर्चा करते हैं। इस पर आप देख रहे हो कि जो जनरल स्टडी वाला पार्ट हमारे पास है तो 75 इंटू 9 तो लगभग ये 675 आवर्स आ जाएंगे हमारे पास। 675 घंटे आ गए। आज के, आज से लेकर और पूरे सितंबर तक की कहानी मैं कह रहा हूं, अक्टूबर की नहीं। तो इस तरह से आपको करना, उसमें भी 15 दिन हमने निकाल दिया, 675 घंटे हैं। तो एक टॉपिक के लिए जो परसिस्ट 6 है तो लगभग एक सौ बारह, बारह से 13 घंटे आ जाएंगे। तो क्या आपके पास एक पार्ट को रिवाइज करने के लिए या पढ़ने के लिए 112 घंटे सफिशियंट है? तो मेरे अनुसार सफिशियंट है। लेकिन आप यूपीएससी की तरह तैयारी करो। जो भी आपके पास पाठ्य सामग्री है पहले भी आप पढ़ चुके हो, एक तरह से रिवीजन है। तो मुख्य मुख्य बिंदुओं को आप क्या करें, ध्यान देते हुए आगे बढ़ें और बैक ईयर के क्वेश्चन पेपर भी देखते रहें। तो ये तो जो हम 9 घंटे ले रहे हैं 75 डेज, कोई इसमें कहने का मतलब एक्सक्यूज नहीं चलेगा, हम अपने आप से बेमानी नहीं करने वाले, हम क्या करेंगे, इतना करेंगे। तो एक सौ बारह, एक सौ बारह घंटे हमारे पास आ गए, तो 6 सब्जेक्ट। अब इसमें आप अपने अनुसार क्या कर सकते हो, इधर उधर कर सकते हैं। मान लो इन्वायरमेंटल इकोलॉजिकल इश्यूज में थोड़ा कम टाइम लगता है, बेसिक अगर बेसिक अगर आपको पता है तो उसको कहीं और जाकर आप क्या कर सकते हो, दिखा सकते हो, मतलब उसको जोड़ सकते हो। लेकिन ये ये जनरल व्यू दे दिया गया कि history, geography, constitution, economy, environmental, ecological issue and general science के लिए आप एक सौ बारह, एक सौ बारह घंटे दे सकते हैं। बहुत ज़्यादा समय यदि आपका टाइम मैनेजमेंट क्या है, अच्छा है। अब इसके बाद देखो हम आ गए यहाँ पर जो हम बात कर रहे थे, ये टू आवर्स हमने क्यों लिया, ये डेली का ले लिया करंट अफेयर्स के लिए। पिछले सितंबर से लेकर इस सितंबर तक की जो घटनाएं हैं, वैसे तो जून जुलाई तक ही ली जाती है, जून तक, तो जो भी आपके पास मैटर्स हैं न्यूज़पेपर, मैगजीन या जो आपने किसी चैनल के माध्यम से न्यूज़ का आपने क्या किया, एक तरह से एकत्रीकरण कर लिया, उसको आप पढ़ने की कोशिश करें। दो घंटे डेली क्या हो जाएगा, ये करंट अफेयर, करंट अफेयर्स की बात करेंगे। जो आपके पास मैटर वही है, किसी मैगजीन का मैं नाम नहीं लूंगा, जो मैगजीन आपने रखी है वो, हाँ योजना कुरुक्षेत्र जो है तो योजना, योजना के जितने भी इशूज आ गए हैं उनको आप अगर मुझसे जुड़े हुए हैं तो पहले से मैं पहले दिन से करता हूँ, योजना आपको पढ़ना है, मैटर आपको प्रोवाइड भी कराए गए, लेकिन अब जो भी मैटर है उनको आप क्या करोगे, आराम से रिवाइज करने की कोशिश करोगे। तो दो घंटे अगर डेली करते हैं तो वहाँ तो 90 डेज लिया था, 75 डेज में 150 आवर्स आ गए। अब ये एक घंटा हमें क्या करना है, तो एक घंटा की कहानी ये है कि हमारे पास दो संदर्भ पुस्तकें होंगी। कहने का मतलब एक तरह से स्पेशल बुक है, वो है इंडिया ईयर बुक, सबके पास होगी, इसको पढ़ें तो कितने घंटे में पढ़ लोगे, हमारे पास 75 आवर्स है, प्लस इसमें आपको क्या करना है, इकोनॉमिक सर्वे, इसका अध्ययन खूब करना है। तो ये आपके पास एक मोटा मोटी लंप सम शेड्यूल हमारे पास आ गया कि हमें क्या करना है।
ये जो शेड्यूल हमारे पास आ गया 90 डेज का, तो 90 डेज में 15 दिन हमने लिखाया, 75 डेज का है ये, तो 75 डेज में आपने खूब पढ़ लिया, खूब अध्ययन किया, जो मेरी इच्छा है, मेरी आशा उसके अनुसार कि पूरी तरह से कंसंट्रेट होकर आपने अध्ययन कर लिया। एक दिन का गैप लो, फिर इसके बाद जो 15 दिन का टाइम हमारे पास आ रहा है फिर से रिवीजन करें। तो 6 टॉपिक इधर हो गई और इस तरह से इनको लेकर आप क्या करोगे, उसी तरह 14 घंटे आपका रिवीजन चलेगा। इसका भी करोगे, सी सेट का भी करोगे। मेरा ये मानना ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि इस प्लानिंग के साथ यदि आप आज से भी अध्ययन शुरू करते हो, बीच में गैप हो गया, तो मेरा ये मानना है कि आप 100% प्रीलिम क्वालिफाई कर रहे हो और मेरी शुभकामनाएं भी हैं। तो आप कोशिश करो, कहा जाता है ना कोशिश करने वालों की हार नहीं होती है। तो कमीशन ने क्या किया आपको पता ही है कि कमीशन ने हमारे पास, कमीशन हमारा जो पब्लिक सर्विस कमीशन है कभी भी निराशा नहीं, कहने का मतलब हमें निराश नहीं करता है किसी भी मामले में। समय से वैकेंसी देगा, समय से परीक्षाएं कराएगा, समय से गवर्नमेंट के द्वारा आपको नियुक्ति मिल जाएगी। तो ये एक गोल्डन अपॉर्चुनिटी आपके लिए है और इसको आप क्या करें, पूरी तरह से चुनौती की तरह लें, तैयारी करें। और जैसा कि बता दिया आज 2 जुलाई है, 4 अक्टूबर को आपका पेपर है। ये नब्बे इक्यानवे कहने का मतलब 90 91 डेज हमारे पास से अगर काउंट करते हैं सिर्फ सितंबर तक, 1 अक्टूबर, 2 अक्टूबर, 3 अक्टूबर को मैं छोड़ दे रहा हूँ, 4 अक्टूबर को आपका पेपर ही है, तो 91 डेज है। उस 91 डेज में से भी हमने क्या किया, 90 डेज लिया, 90 डेज को दो भागों में बांटा, 75 और 15। 75 डेज में इस क्रियाविधि जो आपको बताई गई, जो उसमें मैकेनिज्म बताया गया, उस प्लानिंग के साथ अगर प्रिपरेशन करते हो, 90 में क्या किया, 7 प्लानिंग हमारी क्या है, 90 डेज, 90 डेज में क्या किया, 75 प्लस 50। अब 75 को हमने क्या किया, 75 इंटू 14, 14 को क्या हमने कर दिया, 12 इंटू 2, तो 12 आवर्स जनरल स्टडीज वाले सेक्शन के लिए, 2 आवर्स डेली किसके लिए, सी सेट के लिए। अब फिर उसमें हमने क्या किया, 12 में से 9 2 1, तो 9 पच्चीस टॉपिक के लिए डेली 9 घंटे हम क्या करेंगे, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमी, पॉलिटी, जनरल साइंस, इन्वायरमेंटल इशूज, जो जहाँ जैसे आपको शुरू करना है वो आपके अनुसार है। फिर इसके बाद 2 घंटे डेली करंट अफेयर, 1 घंटा हम इंडिया ईयर बुक और इकोनॉमिक सर्वे को देते हैं। तो इस तरह से यदि आप कंप्लीट करने की कोशिश कर रहे हो तो किसी भी कहने का मतलब कि आप में कोई हेजिटेशन होना नहीं चाहिए, निराशा आनी नहीं चाहिए। बस ये करो, आई विल डू, मैं कर लूंगा, कर लूंगा और कर लोगे। और मेरी शुभकामनाएं पूर्णतः आपके साथ है। मैं आशा करता हूं, फिर से मैं बोल रहा हूं कि जो लोग मुझे सुन रहे हैं, जो आप देख रहे हो, ये कोई कोर्स नहीं है, सिर्फ आपको कहा ना बूस्ट, एक कहा जाता है बूस्टअप करना, आपको एनर्जी देने के मकसद से ही किया गया। वो तो एक बहाना था कि कमीशन ने बोल दिया कि अब आप अपना सेंटर चेंज कर सकते हो, लेकिन इस बहाने आपके सामने मैं आ गया और आपके लिए बस दुआ करता हूँ, शुभकामना भी देता हूँ कि 4 अक्टूबर को आप क्या कर रहे हो, प्रीलिम्स क्वालिफाई कर रहे हो। क्लियर? बशर्ते इस प्लानिंग के साथ आप चलने की कोशिश करो, निराशाओं को दूर करो और आगे बढ़ो। ओके, थैंक यू, धन्यवाद, जय हिंद।